दोस्तों अगर आपको बजट 15,000 रुपे का है और आप 15,000 रुपे में एक complete mobile buy करना चाहते हैं तो आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे mobile के बारे में बताने वाला हूँ जिसके अंदर आपको मात्र 15,000 रुपे में 6.78 इंच की full HD plus display देखने को मिलेगी और इसके अंदर आपको 120 Hz का refresh rate भी दिया है और इसके अंदर आपको 108 MP का primary camera देखने को मिलेगा साथ में आपको 2 MP के और camera दिये हैं और front camera आपको 16 MP का देखने को मिल जाएगा और अगर प्रोसेसर की बात ही जाए तो इस phone के अंदर आपको MediaTek की तरफ से आने वाला MediaTek Diamond City 6080 प्रोसेसर देखने को मिलेगा जिसके अगर अंतुतु स्कोर की बात जाए तो लगो चाल लाग के आसपास इसका अंतुतु स्कोर देखने को मिलेगा जो कि एक 5G प्रोसेसर है जो कि 6 नेनो मिटर टेक्नोजी पर बेजड है इस फॉन के अंदर आपको 14 हाया 5G बैंड देखने को मिलेगा और इस पॉन के अंदर आपको ड्वल स्पीकर भी देखने को मिल जाएगा इस फॉन के अंदर आपको 15,000 के अंदर 45 वाट की फास्ट चार्जिंग देखने को सीक भीडरी यह उर इस इस फॉन के अंदर आपको जो डॉल सिम देखने को मिलेंगी दॉनों ही 5G को एक साथ सपोर्ट कर सकती हैं अगर आप दो 5G SIM यूज़ करना चाहते हैं तो आप इस फॉन के अंदर दो सिम एक साथ यूज़ कर सकते हैं इस फॉन के अंदर आपको लेटेस्ट वाइफाई 6 देखने को मिलेगा जो कि 2x2 Mimo टेक्नोलोजी के साथ आता है वह काफी बहतर मिलती है और काफी ज़ादा वास्ट मिलती है साथ में एंडॉइ 13 के साथ आता है सबसे बड़ी बात यह है कि इस phone के अंदर आपको सभी तरह के sensor मिल जाते हैं 15,000 रुपे के अंदर चाहे आप gyroscope sensor की बात करें या फिर fingerprint sensor की बात करें आपको almost सभी तरह के sensor देखने को मिल जाएंगे इस phone के अंदर इस phone के अंदर आपको 256GB का internal storage देखने को मिलेगा अब आपको storage इतना बड़ा देखने को मिल रहा है तो इसका मतनब यह नहीं है कि storage आपको गटिया किसम का मिल रहा है के अंदर आपको UFS 2.2 का storage देखने को मिलेगा और रेम टाइप की अगर बात की जाए तो LPDDR 4X टाइप रेम देखने को मिलेगी इस वह सबसे बड़ी बात यह है कि इतने प्राइज में आपको NFC का भी support मिलेगा इस phone के अंदर हम जिस phone के बारे में बात कर रहे हैं जिस phone के अंदर आपको इतने सारे कमाल के features मिलते हैं केवल 15,000 रुपे में उस phone का नाम है बाइक कर सकते हैं इसके अंदर आपको किसी तरह की कोई कमी नजर नहीं आएगी अगर practically बात किजा है तो यहां आपको camera हो सकता है कि उतना ज़्यादा पसंद ना आए लेकिन यह price के हिसाफ से camera आपको decent लगेगा तो अखरे दोस्तों अभी आप मुझे comment करके बताएए कि आपको infinix की तरफ से आने वाला infinix note 35G phone यह कैसा लगा 15,000 रुपे के हिसाफ से मुझे 15,000 रुपे के हिसाफ से बहुती ज़्यादा value for money लग रहा है infinix का यह phone आप अपनी राय कमेंट करके मुझे बता सकते हैं